हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Angel one के अंदर किस प्रकार से स्टॉक SIP कर सकते हैं। तो स्टॉक SIP आपको करनी है तो मैं आपको बताने वाला हूं पूरी प्रोसेस। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो भी Stocks लगते हैं जिनमें आप महीने दर महीने SIP करना चाहते हैं तो आप उनको सेलेक्ट कर लीजिए। और सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डिस्कवर वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पर आपको जो टूल्स वाला ऑप्शन है इसको स्क्रॉल करना है। यहाँ से जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपके पास स्टॉक SIP नाम से एक फीचर आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको क्रिएट बास्केट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो आपकी स्टॉक SIP है वो 11 बजे से 1 बजे के बीच में लगती है, जब भी मार्केट ओपन रहता है तब। तो हम इसको ओके कर देते हैं। यहाँ पर आपको बास्केट का नाम दे देना है, तो आप जो भी नाम देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसी नाम को चलने देते हैं। यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है, तो मान लीजिए हम यहाँ पर सौ रुपये से आपको एग्जांपल बता रहे हैं कि हम सौ रुपये हर महीने डालना चाहते हैं। आप इसको एक हज़ार, दस हज़ार जितनी भी आप चाहते हैं वो आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी चूज़ करनी है कि आप इसको मंथली करना चाहते हैं या फिर डेली करना चाहते हैं या फिर वीकली करना चाहते हैं। तो हम इसको मंथली करना चाहते हैं। और यहाँ पर पीरियड्स यानी कि कितने टाइम के लिए आप इसको करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप ये मंथ है तो कितने मंथ के लिए आप करना चाहते हैं वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि ये पूरे पाँच साल चले, तो हम यहाँ पर साठ महीने इसको कर देंगे। यहाँ पर आपकी ये स्टार्टिंग डेट है और ये एंड डेट आपको बता रहा है। तो यहाँ पर आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो आप स्टार्टिंग डेट यानी कि आप किस डेट से आप SIP स्टार्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपकी सैलरी आती है एक तारीख को, तो आप पाँच तारीख को कर सकते हैं। आपकी सैलरी आती है दस तारीख को, तो आप पंद्रह तारीख कर सकते हैं, ताकि सैलरी आने के बाद में आपको जो बैलेंस है आपके अकाउंट में रहे। अब यहाँ पर हम पंद्रह तारीख से इसको स्टार्ट करना चाहते हैं, ये हमने डाल दिया। क्रिएट बास्केट पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमको Stocks ऐड करने हैं, तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम कुछ Stocks ऐड कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम आ, ये केवल मैं आपको दिखाने के लिए Stocks ऐड कर रहा हूँ, इनको आपको इसी प्रकार से बाय नहीं करना है।
ये मैंने तीन Stocks यहाँ पे ऐड किए हैं जिनमें मैं SIP करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर अब देखिए आपको कुछ चीज़ें देखने को मिल रही हैं, जैसे इनका अलोकेशन कि हमारा वोडाफोन आइडिया में अभी तैंतीस परसेंट है, यस बैंक के अंदर भी तैंतीस परसेंट है और पीएनबी के अंदर भी तैंतीस परसेंट है। यानी कि मैं यदि तीन सौ रुपये इन्वेस्ट करता हूँ तो वो इन सभी में सौ सौ रुपये लग जाएगा। पर मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि मेरा पीएनबी के अंदर पचास परसेंट रहे और बाकी के अंदर आधा आधा हो जाए। तो यहाँ पर मैंने पीएनबी का जो पचास परसेंट कर दिया, बाकी का अपने आप से चेंज हो गया। तो आप इस प्रकार से एलोकेशन कर सकते हैं। अब उसके बाद में यहाँ पर आपको I accept terms and condition आपको इस वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स देखने को मिलती हैं कि आपकी जो बास्केट का नाम है वो क्या है और आपकी जो बाइंग डेट है वो कब से रहेगी, उसके बाद में कब तक ये चलेगी। आप इसको कभी भी क्लोज कर सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती है। और आपको लगता है कि आपको किसी महीने में SIP नहीं करनी है तो आप वो भी ऑप्शन रहता है, आप उस महीने उसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है और आप यहाँ पर ऑर्डर स्टेटस पे जाके आप अपना ऑर्डर देख सकते हैं। यहाँ पर ये आपकी SIP स्टार्ट हो चुकी है। अब बात करते हैं इससे जुड़े कुछ प्रश्नों की। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि इसमें जो ये पैसा है वो कहाँ से कटेगा। तो आपको Angel one की ऐप के अंदर आपको पैसा रखना है और जो भी तारीख होगी उस तारीख को ये ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाएगा और ये शेयर्स ऑटोमेटिकली बाई हो जाएंगे। बात करें यदि आपको इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना है इन फ्यूचर कभी भी, तो आप किस प्रकार से कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको वापस से डिस्कवर वाले ऑप्शन पे आना है, यहाँ पर आपको नीचे आना है और टूल्स वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पर आपको S I P stock S I P वाले ऑप्शन पे आ जाना है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑर्डर बुक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद में जो भी अभी आपकी एस I Ps चल रही हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके पास है स्टॉप SIP और मॉडिफाई ऑर्डर दोनों ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो मान लीजिए कि अब आपको फ्यूचर में लगता है किसी स्टॉक को ऐड करना है या फिर किसी स्टॉक को हटाना है, तो यहाँ पर आप ऑर्डर मॉडिफाई पे जाएंगे। यहाँ पर आपका जो भी ये जो बास्केट है इसके अंदर आप चेंज कर सकते हैं। मैं अभी चेंज करना भी बता दूंगा। यहाँ पर आप SIP का अमाउंट कम ज़्यादा कर सकते हैं, पीरियड्स कभी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और उनकी SIP डेट को भी चेंज कर सकते हैं। तो आप ये अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, अपडेट पे क्लिक करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको जो शेयर्स है उनका अलोकेशन भी आ जाता है। आप किसी को हटाना चाहते हैं तो वो तो आप यहाँ से सीधा ही हटा सकते हैं। मान लीजिए हमको आइडिया वोडाफोन नहीं चाहिए तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये हट जाएगा। यहाँ से किसी स्टॉक का जो आपको अलोकेशन परसेंटेज है वो आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हम इसको 75 करना चाहते हैं तो वो हमने कर दिया। और यहाँ से आपको I accept terms and condition place order पे क्लिक करेंगे और कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपका ऑर्डर लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप इसको आकर वापस से देख सकते हैं। यदि आपको इस SIP को स्टॉप करना है तो आपको वापस इसी पे क्लिक करना है और स्टॉप SIP पे क्लिक करेंगे तो आपकी SIP स्टॉप हो जाएगी। गाइस अब बात करते हैं यदि आपको इसको बेचना है तो किस प्रकार से बेच सकते हैं। तो गाइस इसमें क्या होता है कि जो शेयर्स है वो आपको आपके पोर्टफोलियो के अंदर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो का जो ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जितने भी शेयर्स आपने SIP के रूप में बाई किए हैं वो आपको यहाँ पर शो करते हैं। तो आप उनको कभी भी और किसी भी शेयर्स को बेच सकते हैं। तो आपको इसकी कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है कि आपको सारे एक साथ बेचने, ऐसा नहीं है। आप किसी को पर्टिकुलर को बेचना चाहते हैं पर्टिकुलर को बेच सकते हैं। तो ये एक सिस्टमेटिक तरीका है इन्वेस्टमेंट का। इसके अंदर आपको जो भी आपकी बचत होती है उसको आप एक सिस्टमेटिक रूप से शेयर मार्केट में लगा सकते हैं। तो गाइज़ आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो वो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो thanks for watching this video, thank you.